Hi everyone, welcome to Quant Study. जैसे कि आप जानते हैं, हम यहाँ फ़िज़िक्स का JKSSB ACCOUNTS ASSISTANT का सिलेबस कर रहे हैं। तो हमारा मैक्सिमम सिलेबस जो है वो हो चुका है और कुछ ही टॉपिक्स बचते हैं जिसमें से हमने SI unit, motion, wave complete कर लिया है और आज हम साउंड करने वाले हैं जो जो आज कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं आपको ज़्यादा नहीं करवा रही हूँ, सिर्फ वही करवा रही हूँ जो एग्ज़ाम्स के रेलिवेंट है, because science portion ACCOUNTS ASSIST ASSISTANT में सिर्फ टेन मार्क्स का है। अब उस टेन मार्क्स में से भी बायो है, केमिस्ट्री है एंड फिज़िक्स है। इन दोनों के अगर देखे जाएँ तो अराउंड थ्री थ्री मार्क्स के करीब हैं ये सारे के सारे। तो इनमें जो भी एग्ज़ाम्स के रेलिवेंट क्वेश्चंस हैं हम वही कर रहे हैं। आई होप आप अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज हमारा टॉपिक आज जो हमने लिया है वो है साउंड। ये आज कंप्लीट हो जाएगा। इससे पहले हम अपने प्रीवियस एमसीक्यू जो दिए थे उसके आंसर्स चेक कर लेते हैं क्या आए हैं। When a stone is thrown in calm water of a pond, wave produced a. जब भी हम पानी में पत्थर फेंकते हैं उसमें जो वेव्स निकलती हैं, वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, वो कौन सी हैं? Longitudinal wave, transverse wave, both A and B, wave does not produce. D तो हो नहीं सकता क्योंकि हमें पता है जब भी हम पानी में पत्थर फेंकते हैं तो कोई ना कोई वेव तो प्रोड्यूस होती है। तो वो, वो वेव लॉन्गिट्यूडनल भी होती है और ट्रांसवर्स भी होती है। इसका मतलब इसका आंसर है C, both A and B. Time period of second pendulum is two seconds का time होता है इसका। सेकेंड पेंडुलम टू सेकेंड्स का time पीरियड कवर करता है। तो हमारा ये थे दो। और इसके बाद है question number three, what is the motion which repeat itself after a regular interval of time. तो इसका आंसर आ जाएगा सिंपल हार्मोनिक मोशन। फोर्थ है, in which range of electromagnetic spectrum Lyman series of hydrogen atom exist. ये एग्जिस्ट करती है अल्ट्रावायलेट रीजन में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, hertz is the unit of. Hertz किसका यूनिट है? फ्रीक्वेंसी का। Who discovered X-rays? X-rays discovered की थी रोएंटजन ने। आई होप आपने इनके आंसर्स अच्छे से देख लिए होंगे। तो हमारा आज का टॉपिक है साउंड, इसे हम अच्छे से समझ लेते हैं। साउंड होता क्या है? साउंड एक साउंड भी वेव की फॉर्म में ट्रेवल करता है।
साउंड ये एक लॉन्गिट्यूडनल मैकेनिकल वेव है। ये वेव आगे फर्दर थ्री वेव्स में डिवाइड होती है, एक audible wave, infrasonic wave and ultrasonic wave. Audible wave कौन सी होती है जिस रेंज में हम अच्छे से सुन सकते हैं। जो ह्यूमन की ऑडिबल रेंज है वो ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज, किलो हर्ट्ज का मतलब twenty thousand hertz, twenty thousand hertz तक हम सुन सकते हैं, twenty hertz to twenty thousand hertz. और ट्वेंटी हर्ट्ज से लेस देन वाली जो हमारी रेंज है उस रेंज को हम इंफ्रासोनिक रेंज कहेंगे, इंफ्रासोनिक वेव कहेंगे। और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से जो ज़्यादा की वेव होती हैं उन्हें हम अल्ट्रासोनिक वेव कहते हैं। जो अल्ट्रासोनिक वेव्स हैं ये हम ह्यूमंस डिटेक्ट नहीं कर सकते, ये डॉग्स, कैट्स, बैट, मॉस्किटो ये सब एनिमल्स डिटेक्ट कर सकते हैं। बैट्स अल्ट्रासोनिक वेव्स को प्रोड्यूस भी कर सकती हैं, बैट्स अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर आता है इंफ्रासोनिक वेव्स। इंफ्रासोनिक वेव्स जो बिगर साइज़ के सोर्सेज हैं वो प्रोड्यूस करते हैं, जैसे earthquake, volcanic eruption, ocean waves, ये सब इंफ्रासोनिक वेव प्रोड्यूस करती हैं। एलिफेंट और वेल्स भी इंफ्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करती हैं। अभी एप्लीकेशंस क्या है अल्ट्रासोनिक वेव्स की? इसकी एप्लीकेशन है कि सिग्नल्स को सेंड करने में हेल्प करती है, सी की डेप्थ देख सकते हैं कितना गहरा है समुंदर, क्लोथ्स को क्लीन करने में, एरोप्लेन्स, एरोप्लेन्स को क्लीन करने में, और जो क्लॉक घड़ियों की मशीनरी पार्ट होता है उसे क्लीन करने में हेल्प करती हैं ultrasonic waves. For removing lamp soot from the chimneys of factories और अल्ट्रासोनोग्राफी में भी ये यूज़ की जाती हैं। इसके बाद स्पीड ऑफ साउंड, साउंड की स्पीड क्या है? हमने पढ़ा, हमने पहले क्या किया था, वेव की स्पीड, स्पीड ऑफ लाइट देखी। स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है, थ्री इंटू टेन की रेज पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये मैं अपने लास्ट लेक्चर में बता चुकी हूँ। नो स्पीड ऑफ साउंड है, ये स्पीड जो है साउंड की डिपेंड करती है उसकी इलास्टिसिटी पे और डेंसिटी ऑफ मीडियम। इलास्टिसिटी और डेंसिटी पे डिपेंड करती है। सबसे ज़्यादा स्पीड जो होती है साउंड की वो सॉलिड्स में होती है और सबसे कम गैसेस में होती है। When sound enters from one medium to another, जब भी साउंड एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है स्पीड और वेवलेंथ चेंज होती है, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी पे कोई असर नहीं पड़ता है। उसकी फ्रीक्वेंसी कभी भी चेंज नहीं होती है साउंड की, हमेशा स्पीड चेंज होती है और उसकी वेवलेंथ चेंज होती है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो स्पीड है वो कभी भी वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करती है, स्पीड कभी वैक्यूम में ट्रैवल नहीं करती। अब कुछ फैक्टर्स हैं स्पीड को अफेक्ट करते हैं। फर्स्ट है अफेक्ट ऑफ प्रेशर। प्रेशर का क्या अफेक्ट पड़ता है? प्रेशर से कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ता साउंड की स्पीड को। प्रेशर चाहे हम इंक्रीज़ करें चाहे डिक्रीज़ करें, जो साउंड की स्पीड है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो वैसी ही स्पीड में चलेगी जिस स्पीड में वो पहले थी।
अफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, अब टेम्परेचर का क्या अफेक्ट होता है? जैसे ही हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं जो साउंड की स्पीड है वो भी इंक्रीज़ हो जाती है। मतलब क्या है, वो एक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब अगर हम उसकी टेम्परेचर ज़्यादा कर रहे हैं तो स्पीड भी ज़्यादा हो रही है, टेम्परेचर कम कर रहे हैं तो स्पीड भी कम हो रही है। और अगर हम वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इंक्रीज़ कर दें तो जो साउंड की स्पीड है वो zero point six one metre per second increase कर जाती है। अभी ह्यूमिडिटी का क्या अफेक्ट पड़ता है? जो स्पीड है साउंड की वो ह्यूमिडिटी में इंक्रीज़ हो जाती है। अगर हम देखें, अगर हमारी ह्यूमिड एयर है, जैसे अभी मानसून है, मानसून में ह्यूमिड एयर होती है, तो यहाँ पे जो साउंड की स्पीड है वो बढ़ जाती है और ड्राई एयर में साउंड की स्पीड कम हो जाती है। ये हमारा स्पीड ऑफ साउंड था। इसके बाद कुछ करैक्टरिस्टिक्स हैं साउंड वेव्स के। उनमें सबसे पहला करैक्टरिस्टिक्स है उसकी इंटेंसिटी। इंटेंसिटी क्या होती है? मान लो हमने क्या देखा कि एक सेकेंड में ये एरिया है वन मीटर स्क्वायर, हमने एरिया लिया है, इसमें से कितनी एनर्जी पास हो रही है, जितनी एनर्जी पास होगी उसी को हम क्या बोलेंगे, उसकी इंटेंसिटी कहेंगे। क्या मतलब है इसका कि amount of energy passing normally per unit area around that point per unit time, मतलब यूनिट time में वन सेकेंड में यूनिट एरिया से कितनी एनर्जी पास हो रही है। तो ऐसे यूनिट इंटेंसिटी का है watt per metre square, watt per metre square. अब इंटेंसिटी साउंड की हम कैसे डिराइव करते हैं? ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस के। इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है उसके ऑपोजिट। अगर हम यहाँ पे इंटेंसिटी लें आए, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल कैसे लिखा जाता है, वन बाय डिस्टेंस का स्क्वायर का है। तो इंटेंसिटी हम कैसे फाइंड करेंगे? अगर हमारा डिस्टेंस टू मीटर है तो इंटेंसिटी कैसी होगी? इंटेंसिटी जो है वो वन बाय डिस्टेंस टू है तो टू का स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, वन बाय फोर। तो इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, फोर टाइम्स कम हो जाएगी। इसके ऑपोजिट है ना, ये इसके नीचे है तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब फोर टाइम्स इंटेंसिटी जो है इसकी वो कम हो जाएगी। एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब होता है कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, अगर इंक्रीज हो रही है तो जैसे यहाँ पे दिया गया है directly proportional to amplitude of vibration, मतलब अगर एम्पलीट्यूड इंक्रीज करता है तो इंटेंसिटी भी इंक्रीज करेगी। अगर एम्पलीट्यूड हमने टू लिया है तो इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, इंटेंसिटी भी इतनी हो जाएगी, इसका स्क्वायर हो जाएगी, मतलब I is equal to four square of amplitude of vibration, इसका आ जाएगा square of amplitude of vibration Directly proportional to the square of vibration, square of frequency and density of the medium. Due to instant intensity sound appears loud. अभी इंटेंसिटी के कारण होता क्या है, जो स्पीड है वो लाउड या फेंट आती है। अगर हम ऐसे देखें कि जो साउंड है कभी हमें कम आ रही है कभी ज़्यादा आ रही है, वो किसके कारण होता है, इंटेंसिटी के कारण होता है। और इसे हम लाउडनेस से भी डिनोट करते हैं। इंटेंसिटी का मतलब लाउडनेस भी हम बोल सकते हैं। जब हमारी आवाज़ कभी ज़्यादा आती है कभी कम आती है तो हम उसे लाउडनेस से भी बोलते हैं। तो यूनिट क्या है लाउडनेस का, इंटेंसिटी का? Bel, B E L bel, decibel और फ़ोन। अब जो कॉमनली हम यूज़ करते हैं वो डेसिबल है। मैक्सिमम आपको आ सकते हैं कि साउंड का यूनिट क्या है, डेसिबल। अब वन डेसिबल जो है वन टेन ऑफ बेल, ये इसके इक्वल होता है, ये इसके इक्वल होता है। आई होप आपको ये इंटेंसिटी समझ आ गई होगी। इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, इसका ऐसे यूनिट इंटेंसिटी का वॉट पर मीटर स्क्वायर, और इंटेंसिटी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस के, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है amplitude of vibration, square of frequency and density of medium इसकी होती है। और इसका यूनिट है लाउडनेस का डेसिबल। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। सेकेंड जो करेक्टरिस्टिक है इंटें साउंड की वो है पिच। पिच क्या होती है? It distinguish a sharp sound from a grave sound. इसका मतलब है कि जैसे किसी की पतली आवाज़ होती है ना, तो हम उसे बोलते हैं कि उसकी पिच हाई है। ग्रेव साउंड का मतलब डल साउंड, मोटी आवाज़ से जो पतली आवाज़ होती है उसको डिस्टिंग्विश करती है। ये डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड पे। पिच जो है फीमेल वॉइस की वो हाई होती है देन मेल से, मतलब जो पतली आवाज़ होती है वो किसकी होती है, फीमेल की होती है, और मेल की कम होती है, उनकी पिच फीमेल की हाई होती है। ना क्वालिटी क्या होता है? क्वालिटी होता है साउंड की वो करेक्टरिस्टिक जब हम डिस्टिंग्विश करते हैं, मतलब अलग करते हैं। अगर कोई भी दो सोर्स से आवाज़ आ रही है, उन दोनों सोर्स की इंटेंसिटी भी सेम है, मतलब वो उतना ही लाउड बोल रहे हैं, एंड उनकी पिच भी सेम है, फिर हम दोनों की साउंड को कैसे डिस्टिंग्विश करते हैं, क्वालिटी के बेस पे। आई होप ये आपको करेक्टरिस्टिक साउंड वेव्स की अ, समझ आ गई होंगी। ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं इसकी। नो रिफ्लेक्शन भी होती हैं, साउंड वेव्स रिफ्लेक्शन भी शो करती हैं। अभी रिफ्लेक्शन में क्या आता है, फर्स्ट आ जाती है इको। इको क्या होती है, आपने कभी देखा होगा जब भी आप कहीं बंद कमरे में या कहीं पहाड़ी में जाके बोलते हो तो आपको अपनी आवाज़ वापस सुनाई देती है, तो वो क्या होती है, इको।
रिपीटिशन होती है आपकी साउंड की। मिनिमम डिस्टेंस चाहिए इको के लिए ऑब्जर्वर एंड रिफ्लेक्टर में। मतलब जब आप कुछ बोलते हो, जिस चीज़ से रिफ्लेक्ट होके वो आवाज़ वापस आती है, उन दोनों में मिनिमम डिस्टेंस सेवनटीन मीटर का होना चाहिए, इतना होना चाहिए। और परसिस्टेंस ऑफ एयर का मतलब हमारे कानों पे उसका कितना इफेक्ट पड़ता है, इसका इफेक्ट पड़ता है वन बाई टेन सेकेंड्स का। ये आपको याद रखना है, persistence of air is one by ten second. Due to refraction sound is, refraction के कारण क्या होता है, लॉन्गर डिस्टेंस एट नाइट। रात को, रात को आपने कभी नोट किया कि रात को क्या होता है, जब भी हम कुछ बोलते हैं तो हमें दूर दूर की आवाज़ें बुरी क्लियर सुनाई देती हैं। तो वो क्यों होती है, रिफ्रैक्शन के कारण। रिफ्रैक्शन के कारण क्या होता है, साउंड रात के time पे लॉन्ग डिस्टेंस पे सुनाई देती है और दिन में कम सुनाई देती है। और मून पे क्या होता है, हमारी इको नहीं सुनाई देती, मून पे कोई भी इको नहीं आती क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर ही नहीं है। एटमॉस्फेयर के कारण हमारी ये जो साउंड है वो रिपीट होके वापस आती है, वहाँ से वो रिफ्लेक्ट होती है, लेकिन मून पे कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है जिसके कारण वहाँ पे इको नहीं सुनाई देती। एंड सेकंड जो हमारी रिफ्लेक्शन का आता है वो है सोनार। सोनार क्या है, ये नेविगेशन के लिए यूज़ किया जाता है, जो नेवी में होते हैं या फिर जो सी में अ, होते हैं, तो वहाँ पे क्या वो नेविगेशन टेक्निक यूज़ करते हैं ये देखने के लिए कि आगे कोई शिप तो नहीं है जो ख़राब पड़ी हुई है, या फिर एनिमी की कोई सबमरीन्स तो नहीं है जो वहाँ पे अटैक कर सकती हैं। तो जो उनको पता चलता है नेवी में, तो वो उनको कैसे पता चलता है, नेविगेशन के थ्रू। और इसमें सोनार वेव, सोनार यूज़ होती है। ये देखती है depth of sea, enemy submarines को लोकेट करने के लिए, शिप रैक्स मतलब जो शिप्स ख़राब हो गई होती हैं उसमें ट्रांसमीटर जो है सोनार का वो कितनी साउंड वेव प्रोड्यूस करता है जिसकी फ्रीक्वेंसी अबाउट फिफ्टी थाउजेंड हर्ट्ज होती है। इम्पोर्टेंट है, कितनी ट्रांसमीटर शो करता है वो, कितनी फ्रीक्वेंसी की, फिफ्टी थाउजेंड हर्ट्ज की। अब इसके पास कुछ और पॉइंट्स हैं, जैसे इंटरफेरेंस ऑफ साउंड। ये क्या होता है, जब भी दो waves, modification of energy, superposition of two sound waves, same frequency की कोई दो वेव्स जा रही हैं तो उसमें क्या होता है, अगर जैसे मान लो ये दो, ये हमारे पास दो वेव्स हैं, हम्म, तो इसमें क्या होता है, if two waves meet at a point in same phase, अगर दोनों वेव्स यहीं पे मीट करती हैं एक दूसरे के ऊपर, तो ये क्या हो रहा है, एक दूसरे को कवर कर रही है ना, सेम फेज में सेम फ्रीक्वेंसी है इनकी, तो ये क्या बनाती हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनाती हैं।
क्या बनाती हैं? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और वहीं अगर कोई दो वेव्स अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, अपोजिट फेजेस में जा रही हैं, तो वो वहाँ पे क्या बनाएंगी? डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। और वहाँ पे उसकी इंटेंसिटी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। डॉपलर इफेक्ट, आई होप आपको ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का समझ आ गया होगा। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, जब दो वेव सेम फेज में जाती हैं तो उसकी इंटेंसिटी मैक्सिमम हो जाती है, और जब अपोजिट फेज में जाती हैं तो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, तब हम उसे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहते हैं। डॉपलर इफेक्ट क्या होता है? ये relative motion between the source of sound and observer, मतलब कहीं से कोई आवाज़ आ रही है, अगर हम उस आवाज़ के पास में चले जाएं तो वो आवाज़ हमें लाउड सुनाई देती है। जैसे स्पीकर है, जब हम स्पीकर के पास खड़े होते हैं तो हमें आवाज़ ज़्यादा आती है, और जब हम दूर दूर जाते हैं तो वैसे ही आवाज़ कम होती जाती है। तो इस अफेक्ट को हम क्या बोलते हैं? डॉपलर इफेक्ट कहते हैं। ओके, ये क्या है? डॉपलर इफेक्ट है ना। एक और है, अभी क्या पढ़ने वाले हैं हम? शॉक वेव्स। शॉक वेव्स क्या होती हैं? सुपरसोनिक स्पीड से जब भी कोई वेव सुपरसोनिक स्पीड से, कोई साउंड सुपरसोनिक स्पीड से मूव करती है, बहुत फास्ट मूव करती है, तो उसके पीछे वो डिस्ट्रक्शन कॉज करती हुई जाती है। मतलब जैसे कोई साउंड, बहुत ज़्यादा साउंड है, जैसे वो आगे आगे मूव कर रही है, उसके पीछे पीछे एक डिस्ट्रक्शन होता जा रहा है, बिल्डिंग्स कोलैप्स हो रही हैं, डैमेज हो रहा है, विंडो पेन्स टूट गए हैं। तो ये सारी, ये इस, अ, जो सुपरसोनिक वेव है, इन्हें हम क्या बोलते हैं? शॉक वेव्स। मतलब वो पीछे डिस्ट्रक्शन कॉज करती हुई जाती हैं। जो सुपरसोनिक वेव है उसको मैक नंबर से डिनोट करते हैं, इसे मेजर करते हैं। अगर इसमें मैक नंबर ग्रेटर देन 1 है तब हम सुपरसोनिक वेव्स कहेंगे। अगर मैक नंबर वेव का 5 से बड़ा है तब हम हाइपरसोनिक वेव कहेंगे। एंड अगर मैक नंबर 1 से कम है तो हम उसे क्या बोलेंगे? सबसोनिक स्पीड से मूव करती है वेव, ये कहेंगे। आई होप आपको shock wave and, uh, Mach number समझ आ गया होगा। मैंने जितना भी मुझे लगता था इसमें इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको करवा चुकी हूँ। तो, अ, जितना जैसे मैंने आपको बताया सिर्फ 10 मार्क्स का एक, अ, सब्जेक्ट है साइंस, जिसमें भी आगे 3 पोर्शंस में डिवाइड किया गया है, बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिज़िक्स। हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हम मतलब आई विल मेक श्योर कि इसमें से आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आ जाए। आई होप आप इसे अच्छे से समझ रहे होंगे। तो ये कुछ एम सी क्यूज़ हैं, आप इन्हें सॉल्व करने की कोशिश करें। The velocity of sound in moist air is more than in dry air because less pressure than dry air, less density than dry air, more density than dry air, more pressure than dry air. इनमें से कौन सा आएगा? The unit of noise pollution is ppm, मतलब parts per million, decibel, hertz, watt.
थर्ड क्वेश्चन है the range of frequency of ultrasonic wave is less than 20 hertz, more than 20 kilohertz, less than 20 kilohertz and more than 20 hertz. Fourth question, which of the following phenomena is not shown by sound waves? Reflection, diffraction, interference and polarization. Then the last question is, if the ratio of amplitude of wave is six ratio nine then intensity is, अगर एम्पलीट्यूड जो है सिक्स इज टू नाइन में है तो इंटेंसिटी उसकी किसमें होगी? तो ये आप सॉल्व करने की कोशिश करें। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये सारे इस वीडियो में मैं आपको समझा चुकी हूँ। आप अगर आप ये सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो वीडियो को दोबारा रिवाइंड करके देखें। ओके, थैंक यू। आप अपनी तैयारी करते रहें। Thank you.